अरे सलमा आंटी, बड़े दिनों बाद, 2 साल हो गए, कहीं और से खरीदी कर रहे थे क्या माल की? दिखे ही नहीं, कैसे हो? अच्छी हूँ बेटा, बस दुआ है आप लोगों की और अल्लाह ताला की मेहरबानी है। 2 साल तो दुकान बेटा चला रहा था। सलमा आंटी की शादी इरफान अंकल के साथ 25 साल पहले हुई थी। आज उनकी शादी की सालगिरह भी थी। अगर इरफान अंकल ज़िंदा होते तो उनकी शादी की सिल्वर जुबली मना रहे होते। अंकल आंटी से बेइंतहा प्यार करते थे। शादी के साल भर बाद ही इरफान अंकल का इंतकाल हो गया था। एक तरफ आंटी ने बेटे को जन्म दिया तो दूसरी ओर अंकल के एक्सीडेंट की खबर मिली। ससुराल वालों ने आंटी को मनहूस कहकर बेटे के साथ ही घर से निकाल कर बाहर कर दिया। एड़ी चोटी का जोर लगाया आंटी ने, मगर अंकल की दुकान को बिकने नहीं दिया। पड़ोसियों की मदद से घर भी मिल गया, दुकान में भी बरकत रही। आंटी ने बेटे का नाम अंकल के और ख़ुद के नाम को मिलाकर माहिर रखा था। माहिर को आंटी ने खूब पढ़ाया, पर माहिर का मन तो न पढ़ाई में लगता था न ही दुकान पर। आंटी ने जोर देना छोड़ दिया। जब बेटा शादी लायक हुआ तो पहचान में ही अच्छी सी लड़की माहिर की पसंद की देखकर बात पक्की कर ली। शादी भी हो गई, कहीं कोई दिक्कत नहीं आई। मगर तकलीफ़ यह रही कि बहू को घर के काम में कोई रस ही नहीं था। सच संवर कर रहना, हरदम बाहर घूमने जाना, पड़ोसियों से गप्पे लड़ाने में ही उसका मन लगा था। अब आंटी के सब्र का बांध जैसे टूट चुका था। या अल्लाह, ये कैसा इम्तिहान है मेरा। मैंने सोचा था शादी के बाद बेटा सुधर जाएगा, मगर ये तो बहू के आने से और बिगड़ गया। बहुत विचार करने के बाद आंटी को लगा कि अब बेटे बहू को बेदखल करने के अलावा कोई रास्ता नहीं, मगर तकदीर में कुछ और ही लिखा था। बेटा बहू तो गए, लेकिन हिस्से में दुकान ले गए। अब इरफान की यादों के सहारे और अल्लाह का शुक्र कर दिन काट रही थी आंटी। कुछ समय बाद ही माहिर दुकान बंद कर घर बैठ गया। दुकान घाटे में चली गई थी और उसकी बर्बादी देखकर उसकी बीवी भी तंग आकर मायके चली गई। बेतहाशा परेशान हो वह शराब के अड्डों पर जा भीख मांगे पैसों से शराब पीने लगा और सड़क पर ही बेहोश हो गिर पड़ता।
पड़ोसियों से जब आंटी को पता चला तो इरफान को याद कर वह अपने बेटे को वापस लाने चल दिए। माहिर की आंखें पथरा गई थी। वो शर्मसार था। कुछ एक पल तो मुंह लटकाकर एक कोने में पड़ा रहा, पर जैसे ही माँ ने सिर पर हाथ फेरा वो किसी बच्चे की तरह फूट फूट कर रोने लगा। माँ ने उसे गले से लगा लिया। मैं तेरी अम्मी हूँ पगले, मैं बेहतर जानती हूँ कि तेरे लिए क्या सही है क्या गलत। अब भी देर नहीं हुई बच्चे, चल घर चलते हैं, सब पहले जैसा हो जाएगा। आज Eid है, आज से बड़ा कोई त्योहार है जो हम एक साथ मना सकते हैं। आज इसे मेरी Eid ही समझ ले। चल बच्चे चल, घर चलते हैं। आंटी और माहिर ने फिर से नई शुरुआत की। माहिर की बीवी भी अपनी गलती स्वीकार कर लेती है। माँ तो माँ है ना, माँ ने माफ़ कर दिया। अब सब साथ रहने लगे, मगर जहाँ दुकान की बात आती माहिर माँ को ही आगे करता और कहता, अम्मी आप बेहतर जानती हो। किसी ने ठीक ही कहा है, देर आए दुरुस्त आए। दोस्तों, इस Eid पर अपनों को अपना लीजिए और रूठों को मना लीजिए। Happy Eid.